Hi everyone, welcome to my channel. तो गाइज़ आज हम बनाने वाले हैं बेली और हम ये बना रहे हैं वाइट चॉकलेट के साथ। सबसे पहले हम बेली मोल्ड ले लेंगे और इसके अंदर हम वाइट चॉकलेट से डॉट लगाएँगे। ये हमारे पास जो है फॉन्डेंट टूल है और इस तरह से देखिए आप बॉल टूल से इस तरह से बेली के अंदर डॉट्स लगा लेंगे। और डिज़ाइनिंग आप अपनी इच्छा के अनुसार कर सकते हैं, जैसे भी मैं आपको बॉल टूल के साथ करके दिखा रही हूँ। लेकिन जो इसका फाइनल प्रोडक्ट है ना, वो मैं आपको और डिज़ाइन के साथ बताऊँगी, दिखाऊँगी। तो हमने वाइट चॉकलेट के अंदर पहले पिंक कलर ऐड कर दिया और फिर हम इसके अंदर ब्लू कलर ऐड करेंगे। थोड़ा सा हम इसको पर्पल शेड बनाना चाहते हैं। अगर आपके पास पर्पल कलर नहीं है तो आप इस तरह से पिंक और ब्लू को यूज़ करके आ, हल्का सा पर्पल कलर दे सकते हैं। इसको आप अच्छे से मिक्स कीजिए। अगर आपको चॉकलेट थिक लग रही है तो आप वापस इसको माइक्रोवेव कर लीजिए ट्वेंटी सेकेंड के लिए। और एकदम गर्म चॉकलेट को आपको मोल्ड में पोर नहीं करना है, वरना जो आपने डिज़ाइनिंग दी है वो मेल्ट हो जाएगी। इसलिए चॉकलेट का जो टेम्परेचर है वो रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। अभी हमारे पास मिल्क चॉकलेट नहीं है तो मैं आपको वाइट चॉकलेट के अंदर ही हम कलर कैसे दिए हैं वो बता रही हूँ। अभी मैंने आपको कलर दिखाई, ये हम कलर ऐड करके वाइट चॉकलेट को ही हम मिल्क शेड कलर का बना रहे हैं। ये मैंने इसके अंदर रेड पाउडर कलर ऐड किया है, चॉकलेट कलर है ये। तो वाइट चॉकलेट के अंदर हम ये देखिए, आप जो चारों कलर्स देख रहे हैं ये हम ऐड करेंगे तो ये हमारी मिल्क चॉकलेट जो होती है वो वाला कलर आ गया। अगर आपके पास घर पे मिल्क चॉकलेट अवेलेबल नहीं है तो आप वाइट चॉकलेट के अंदर ऐसे ही कलर्स मिक्स करके बना सकते हैं। चलिए अभी हम इसको पोर करेंगे मोल्ड के अंदर। बहुत ज़्यादा चॉकलेट थिक भी नहीं होनी चाहिए, वरना चॉकलेट की क्वांटिटी फिर ज़्यादा यूज़ होती है। तो मेक श्योर कि आपकी जो चॉकलेट है वो ऐसे लिक्विड कंसिस्टेंसी में होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा रनी भी नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं होनी चाहिए। तो इस तरह से हमने इसको दोनों मोल्ड्स को हमने फिल कर लिया है चॉकलेट से। और इसको जो भी एक्स्ट्रा चॉकलेट है आउटसाइड की तरफ उसको हम रिमूव कर देंगे। आप चाहें तो बाद में भी कर सकते हैं। फिर हम इसको फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे, क्योंकि मोल्ड की डेप्थ ज़्यादा है इसलिए इसको सेट होने के लिए थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा। जो नॉर्मल हमारे मोल्ड्स होते हैं वो पाँच से दस मिनट के अंदर सेट हो जाते हैं, बट इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा। ये देखिए मैं आपको जो फाइनल प्रोडक्ट दिखा रही हूँ, जो मैंने आपको डिज़ाइनिंग सिखाई है वो नहीं है ये, आ, मैंने और डिज़ाइनिंग करी है।
वो वाला पीस सेल हो गया था, इसलिए मैंने, मेरे पास जो अवेलेबल है मैंने आपको ये दिखा दिया कि आप इस तरह से ज़ेबरा प्रिंट के अंदर भी डिज़ाइन बना सकते हैं। Thanks for watching.